सरकारी नौकरी में आंगनवाड़ी टीचर का पद भी अच्छा माना जाता है। इसमें सबसे अच्छी बात तो यह है, आंगनवाड़ी टीचर के लिए कोई भी एग्जाम नहीं देनी पड़ती। इसमें मेरिट के आधार पर नौकरी लगती है। आंगनवाड़ी हमारे आसपास ही होती है, जिस वजह से इसमें नौकरी करना आसान होता है। अगर आप आंगनवाड़ी टीचर से जुड़े सवाल जैसे आंगनवाड़ी टीचर बनने के लिए कितनी योग्यता चाहिए, टीचर के लिए कितनी आयु मांगी गई है, टीचर के लिए कितनी पात्रता होनी चाहिए, आंगनवाड़ी टीचर को कितनी सैलरी मिलती है, और साथ में जानेंगे इसमें सिलेक्शन किस आधार पर होता है। और सबसे जरूरी बात, यूट्यूब पर आंगनवाड़ी वैकेंसी से संबंधित फर्जी वीडियो आपको रोजाना देखने को मिलेगी। यदि आपको भरोसा नहीं हो तो आप उन वीडियो को देखना, उनमें आपको वैकेंसी का नोटिफिकेशन और वेबसाइट का लिंक नहीं दिखाया जाएगा। आंगनवाड़ी मैडम को ही आंगनवाड़ी सेविका कहते हैं। शिक्षिका का काम बच्चों को पढ़ाना और कार्यालय के कार्यों को करने का होता है। सेविका के पास एक आंगनवाड़ी केंद्र का संपूर्ण कार्यभार होता है। इसके साथ ही गर्भवती महिलाओं का टीकाकरण व खाद्य सामग्री का वितरण, बच्चों का टीकाकरण, पोलियो अभियान में बच्चों को दवाई पिलाना और सरकारी योजना से संबंधित कार्य भी सेविका करती है। अब जानेंगे आंगनवाड़ी टीचर के लिए कितनी योग्यता चाहिए। आपको किसी मान्यता प्राप्त बोर्ड से अच्छे अंकों से दसवीं और किसी भी सब्जेक्ट से बारहवीं पास करना होगा। फिर आपको किसी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से ग्रेजुएशन की डिग्री हासिल करनी होगी। एक बात का ध्यान रखें, दसवीं, बारहवीं और ग्रेजुएशन के अंकों के आधार पर मेरिट लिस्ट बनता है। अब जानेंगे आंगनवाड़ी टीचर की सैलरी कितनी होती है। आंगनवाड़ी टीचर कहो या सेविका, इनकी सैलरी सात हजार रुपये से आठ हजार रुपये होती है। सभी राज्यों में आंगनवाड़ी सेविकाओं की सैलरी अलग अलग होती है। टीचर बनने के लिए भी कुछ पात्रता रखी गई है, जिनको जानना जरूरी है। आंगनवाड़ी टीचर के लिए केवल महिला उम्मीदवार ही आवेदन कर सकती है। टीचर पोस्ट के लिए ग्रेजुएशन डिग्री होना अनिवार्य है। आंगनवाड़ी टीचर बनने के लिए आपकी उम्र अठारह वर्ष से कम और पैंतीस वर्ष से अधिक नहीं होनी चाहिए। अब बात आती है कि टीचर का सिलेक्शन किस आधार पर होता है। ग्रेजुएशन डिग्री प्राप्त करने के बाद आप आंगनवाड़ी टीचर के लिए अप्लाई कर सकते हैं। जब वैकेंसी निकलती है तब आप अपने सभी डॉक्यूमेंट के साथ आवेदन कर सकते हो। आपने जो दसवीं, बारहवीं और ग्रेजुएशन के डॉक्यूमेंट दिए थे, उनके अंकों के आधार पर मेरिट लिस्ट बनेगी। जिनके परसेंटेज अच्छे होते हैं उनका नाम मेरिट लिस्ट में आता है। आंगनवाड़ी टीचर के लिए किसी भी प्रकार की कोई भी परीक्षा नहीं होती। मेरिट के आधार पर ही आंगनवाड़ी टीचर की नौकरी मिलती है। इसी तरह की जानकारी से भरी वीडियो को देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।